ओम शान्ति दिदी माया की चाया से बचने का क्या साधन है? माया की चाया से बचने का साधन है बाप की चतर चाया और चतर चाया का मतलब है कि सदा खुश रहना तो दिदी जिनकी खुशी गुम होती है वो तो कंजोर हो जाते है हाँ, अगर खुशी नहीं रहेगी, तो माया की छाया का प्रभा पढ़ जाता है ऐसा क्यों दीदी? क्योंकि कमजोरी ही तो माया का अवान करती है अगर सपने में भी माया की छाया पढ़ गई, तो परिशान होते रहेंगे हाँ? कभी तो माया से यत करनी पढ़ेगी, इसलिए बाबा कहते हैं कि सदा बाप की छत्रचाया में रहो और छत्रचाया का मतलब है कि याद में रहो ओ अच्छा, तो कमजोरी ही माया का आवान करती है और बाप की छत्रचाया ही हमें से इस रच सकती है Ah, hátja, umshandý, umshandý!